नमस्कार मैं हमजा और आप देख रहे हैं न्यूज लाइव सम्विधान दिवस पर E-Court परियोजना की शुरुआत वर्चुल जस्टिस क्लॉक और जस्टिस मोबाइल एप 2.0 लाउंच प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने सुप्रीम कोर्ट में आयोजीत सम्विधान दिवस समारों में E-Court परियोजना की शुरुआत की इसके तहट वर्चुल जस्टिस क्लॉक जस्टिस मोबाइल एप 2.0 डिजिटल कोल्ट और S3WAAS वेबसाइट शुरु की गई है इस अवसर पर PM मोदी ने सम्विधान निर्माताओं को नमन करते हुए कहा कि सम्विधान हमारी ताकत है इसके अलावा सरकार ने भारती भाशा समीती का गठन किया है जिसकी अध्यक्ष्टा पूर्व CGI जेस्टिस MS बोबडे करेंगी भारती भाशा समीती छेतरी भाशाओं में कानोनी सामगरी का अनुवात करेगी और सभी भारती भाशाओं के लिए एक समान्य शब्दावली तयार करेगी सम्विधान सभा ने 26 नवंबर 1949 को भारती सम्विधान को अपनाया था इसी उपलक्ष में प्रतिवर्ष 26 नवंबर को सम्विधान दिवस मनाया जाता है अंत्रिक्ष में इसरो की नई उडान ओन सेट 3 समेत 8 नैनो सेटलाइट भेजे इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजेशन ने तमिलनाडू के श्री हरी कोटा इस्थित सतीश धवन स्पेस सेंटर से आज PSLV C-54 मिशन लॉंच किया जिसके तहट 9 सेटलाइट्स प्रिथवी की कक्षा में भेजे गए हैं इसमें ओसन सैट सीरीज का 3 जेनरेशन अर्थ अब्जर्वेशन सेटलाइट शामिल है जो समुद्र और वायूमंडल का अध्यन करेगा और प्रिथवी के मौसम का पुर्वानुमान लगा सकेगा इससे चक्रवात और तूफान जैसी आपदाओं से निपटने के लिए पहले से तयारी करने का अवसर मिल सकेगा इसके अलावा साथ कस्टमर सेटलाइट और भुटान के साथ मिलकर बनाया गया एक डिपलोमैटिक सेटलाइट भी भेजा गया है 30 सेंटीमीटर के इस क्यूबिक सेटलाइट को भुटान की इंजीनियर्स ने बनाया है इसका वजन 15 किलोग्राम है मनी लॉन्डरिंग के आरोप में तिहार जेल में बंद दिल्ली के मंतरी सतेंदर जेन का जेल से एक नया वीडियो सामने आया है इसमें वह तिहार जेल के सुप्रिटेंडेंड अजीत कुमार के साथ बातचीत करते नजर आ रहे है भाजपानेता हरिश खुराना ने इस वीडियो को ट्यूटर पर शेयर करते हुए लिखा की लोजी नया वीडियो इमानदार मंतरी जेन का जेल मंतरी के दर्बार में रात आठ बजे हाजरी देते जेल सुप्रिटेंडेंडेंड यह वीडियो 12 सितंबर का बताया जाता है इसमें नजर आ रहा है कि सतेंद्र जैन के कमरे में तीन लोग हैं और कुछ देर बाद वे चले जाते हैं इसके बाद जेल सुप्रिटेंडेंडेंड अजीद कुमार वहां आते हैं और कुर्सी पर बैठ जाते हैं इस दोरान सतेंद्र जैन बेड़ पर लेटे रहते हैं जेल सुप्रिटेंडंड और सतेंद्र जैन किसी बाद पर चर्चा करते नजर आ रहे हैं सुप्रिटेंडंड अजीत कुमार को 14 नवंबर को सस्पेंड कर दिया गया था गुजराच चुनाओं के लिए भाजपा ने जारी किया संकल्प पत्र 20 लाख नौकरियां और इलेक्ट्रिक स्कूटी का वादा भाजपा ने गुजरात चुनाओं के लिए अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है भाजपा ने कॉंग्रेस से दो गुनी नौकरियां देने का वादा करते हुए कहा कि 5 साल में 20 लाख नौकरियां दी जाएंगी जबकि कॉंग्रेस ने 10 लाख नौकरिया देने की बात कही है इसके साथ ही भाजपा छात्राओं को मुफ्त इलेक्ट्रिक स्कूटी भी देगी भाजपा ने संकल्प पत्र में गुजरात में एम्स जैसे दो संस्थान, तेन सिविल मेडिसिटी, दक्षिल गुजरात और सौराष्ट्र में दो सीफुड पार्क बनाने, एक हजार अतिरिक्ट मोबाईल पशू चिकित्सा इकाईयां स्थापित करने और अस समाजिक तत्तों से वसूली के लिए कानून बनाने की बात भी कही है, भाजपा के राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नडडा ने कहा कि हमारा यह संकल्प पत्र महज डॉकुमेंट नहीं है, बीजेपी सरकार जो कहती है वो करती है कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी मध्यप्रदेश में भारत जोडो यात्रा के दवरान बडवा के पास होटल में चाई ब्रेक के लिए रुक गए इस दवरान वहां कारकरताओं के बीच धक्का मुक्की हो गई जिससे वरिष्ट नेता दिगविजे सिंग नीचे गिर गए कुछ कारकरताओं ने किसी तरह दिगविजे सिंग को उठाया, इसके बाद दिगविजे सिंग ने कड़ी नाराजगी जदाई मद्यप्रदेश में राहुल गांधी की भारत जोलो यात्रा का चौथा दिन है आज खंडवा जिले के मोल टक्का से यात्रा सुबा 6 बजे शुरू हुई और बढ़वा होते हुए खरगोन जिले के मनिहार पहुची वही टी ब्रेक के बाद प्रियंका गांधी और उनके पती रॉबर्ट वाडरा इंदोर होते हुए दिल्ली रवाना हो गए मुंबई में आतंकी हमले की बरसी पर शहीद जवानों को श्रद्धांजली कहा न माफ करेंगे न भूलेंगे 14 साल पहले 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर हुए आतंकी हमले की भयावा यादें आज भी लोगों के जहन में ताजा है इस आतंकी हमले में 166 से ज़्यादा लोगों की जान गई थी और करीब 300 लोग घायल हुए थे मुंबई में हुए इस आतंकी हमले की बरसी पर आम लोगों के साथ बॉलिवुड सितारों ने भी शहिदों को श्रद्धांजली दी है बॉलिवुड अभिनेता अक्षे कुमार ने 26 से 11 के हमले में शहिद हुए लोगों और बहादुर जवानों को याद करते हुए कहा कि हम इसे कभी नहीं भूले है अभिनेतरी रवीना टंडन ने 26 से 11 हमले के काले दिन को याद करते हुए लिखा कि ना माफ करेंगे ना भूलेंगे बॉलिवुड अभिनेता अभिशेक बच्चन ने ट्विट करते हुए लिखा कि मुंबई आतंकी हमले को हम नहीं भूलेंगे पाकिस्तान सीमा पर घुस पैट की कोशिश बीएसेफ ने मार गिराया एक ड्रोन दो संदिक्दों को ख़देडा पाकिस्तान की तरफ से पंजाब बॉर्डर पर बीती रात तीन बार घुस पैट की कोशिश की गई लेकिन बीएसेफ जवानों ने इसे नाकाम कर दिया अमरित सर्च सेक्टर में करीब रात दस बजे दो ड्रोन भारती सीमा की तरफ बढ़ें दो बीएसेफ जवानों ने फाइरिंग कर एक को मार गिराया जबकि दूसरा पाकिस्तान सीमा में वापस चला गया बीएसेफ की अनुसार इसके बाद सर्च अभिहन चलाया गया तो एक ड्रोन खेतों में गिरा मिला यह आठ प्रोपेलर वाला ओक्टा कॉप्टर डीजे आई मैट्रिक्स ड्रोन था जिसका इस्तमाल पाकिस्तानी तसकर बड़ी खेप को भारती सीमा में पहुचाने के बीएसेफ ने पठान कोट सेक्टर में घुस पैट कर रहें दो तसकरों को ख़दिर दिया यह तसकर पाकिस्तानी रेंजर्स की चौकी फरईपूर के करीब थे